नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटूब चैनल बहेश प्रजापती में आज हम करने वाले हैं नाइन्ध क्लास का अल्जिब्रा का प्राब्लम सेट सेवें जिसमें हमने लास्ट वीडियो में कोश्चन नमबर वन किया था जो मल्टिपल चोईस कोश्चन था इस वीडियो हम करने वाले हैं कोश्चन नमबर 228 कोश्चन नमबर 2 से लेके 8 तक करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का वीडियो कोश्चन नमबर 2 हमारा है दे मीन सेलरी ओफ 20 वर्कर्स इज रूपीज 10,250 इप दे सेलरी ओफ ओफिसर इप सूपर इंडेंट इज एड़ अगर सूपर इंडेंडेंट की अगर सालरी एड़ करते हैं दे मीन विल बी इंक्रीजड बाई रूपीज 750 बातब ट्विटी वर्कर्स कि जो मीन दी गई है और यहां पर एक और है जो सुपर इंडेंडेंड ओफिसर अगर उनको एड किया जाता है तु समय मीन कितना बढ़ जाता है सेवेन फिटी बढ़ जाता है फांडेंडेंडि ऑफ दो ऑफिसर्स तुपर इंडें है तो वही एजुम कर लेते हैं कि लेट जी कि सेलरी आफ कि आफिस कि सूपर इंटेंडेंट अब भी रूपीज यक्स अब क्या बोला है ट्वेंटी वार्कर्स की जो मीन दिया हो कितना है 10,250 तो हम इसका टोटल निकाल लेंगे सम आफ कि सेलरीज आफ ट्वेंटी वार्कर्स कि इस इकल टू ट्वेंटी इन्टू 10,250 इस इकल टू रूपीज आएगा हमारा है यह मल्टिप्ला कर देंगे टू लैक 5,000 यह हमारा क्या आ गया 20 वर्कर्स की टोटल सेलरी आ गई टोटल सेलरी है अब इसमें क्या करना है सूपर इंडेन को आड करना है तो रिखेंगे sum of salaries including salary of office superintendant इस इकल टू पहले कितनी थी 20 लोग की 25,000 प्लस उसमें सूपर इंडेन को आड किया तो अब कितने पर्सन होगे 21 पर्सन होगे अगर इसका मीन निकालना है तो कैसे निकालेंगे 25,000 प्लस एक्स अपॉन 21 देखियो क्वेशन में क्या जी बोला था इप दे सालरी ऑप ओफिस सूपर इंडेने इस एडेड़ दवी इंडेन विल बी इंक्रीज बाई 750 मतब कि जो मीन था हमारा मीन कितना था 10,250 उसमें कितना इंक्रीज हो गया है 750 इंक्रीज हो गया है तो बाई गिवन कंडिशन इवन कर्णिशन में क्या हो जाएगा जो हमारी यह मीन गया मीन कैसे निकालते है मीन इस इक्वल टू मीन इस इक्वल टू सम आप दो ऑब्जर्वेशन अपॉन सम टोटल नंबर ऑब्जर्वेशन तो मीन हमारा कितना था यहां पे 10,250 प्लस उसमें इंक्रीज कितना हो गया है 750 इस इक्वल टू इस मीन कितना हो जाएगा टू लेग 5,000 प्लस एक्स अपॉन कितने लोगों अभी 21 अभी हमें एक्सक्राइड करनी है अब देखिए यहां पर 21 का क्या है डिवाई इस साइड आगा तो क्या हो जाएगा मल्टिवला पाले हम इन दोनों को एड़ करते है जी रो जी रो जी रो फॉन मत्तक्त टोटल 11,000 अगा इस इक्वाल टू टू लेग 5,000 स्ट इएक्स डिवाई वाई 21 का है आपे क्या है डिवाइड इस साइड तो मल्टिपला है एलेवन ताउन इन्टू 21 इस इकॉल टू टू लेग 5,000 प्लस एक्स हमें एक्स की वर्दू करने फ़ले इसका हम मुल्टिप्लाइ करेंगे तो आएगा हमारा है तो लैग थर्टी वन थाउजेंड है इस इक्वाल टू तू तू लैग थाउजेंड प्लस एक्स एक्स टू दो फाइड निए इसका प्लस इसा ना तो माइनस तो तू लैग थर्टी वन थाउजेंड माइनस तू लैग थाउजेंड इस इक्वाल टू एक्स तो माइनस कर देते हैं तो आएगा हमारा 31,000 में से 5000 minus 26,000 आएगा is equal to X so therefore X is equal to 26,000 so therefore the salary of office superintendent is equal to rupees 26,000 इस तरह question number second हमारा complete हो गया इसको आप अच्छे से कर लिजे question number third हमारा है the mean of nine numbers is 77 if one more number is added to it then the mean increased by 5 find the number added in the data मतलब यह question number जो second था उसी की तरह सेम है आप खाली question जहां से देखिए वहाँ पे क्या हुआ गरता था वहाँ पे 20 workers थे जिनकी mean दिया गया यहाँ पे कितने nine number है जिनका mean दिया गया है तो हम उसका total sum निकालेंगे उसमे एक new number एड़ किया था वहाँ पे यहाँ पे super internet को add किया गया था तो यहाँ पे भी new number add किया गया है तो जो भी हम sum निकालेंगे उसमे एक्स को एक से उनके उसको एड़ कर देंगे बहुत ही चली दिखते हैं पहले वाजुन कर लेते हैं जो मैं फांट है इसाजी नूबर लेट कि अधूब नूबर कि अधेना याक्स मत्सद जो नूमबर एड किया गया हो कि हम ने के जुम किया है यह तो यहां sum of sum of 9 numbers is equal to 9 into 77 जो हो जाएगा हमारा 693 यह कितने नमबर का है 9 नमबर का एक नमबर और इसमें एड किया गया है जो हमने क्या है तो यहां पर कितना हो जाएगा और यह टोटल कितने हो जाएंगे 10 नमबर हो जाएंगे sum of numbers including new number is equal to पुराना नमबर हमारा 693 था प्लस उसमें हमने क्या एक है एक्सकूड किया है by given condition में क्या बोल रहा है कि जब हम इस दसूर नमबर का जो में फाइंड करते हैं वह जो में रहता हुसमें कितना इंक्रिज़ाएं मतब में क्या में प्लस उसमें इंक्रीज हो रहा है और यह 693 प्लस यह टोटल टेन नंबर है और डिवाइब कितने हो जाएंगे टेन यह टोटल टेन नंबर का क्या है साम और यहां पर क्या है टोटल नंबर कितने हो गए अब इसको हमें एड़ करते हैं 82 is equal to 693 प्लस यक्स अपॉन 10 10 का यहां पर डिवाइड यहां आएगा तो मल्टिप्लाइब 82 into 10 is equal to 693 प्लस यक्स इसका मल्टिप्लाइब करते हैं तो यह हमारा हो जाएगा 820 is equal to 693 प्लस यक्स यक्स की वेल्व हमें फाइंड करने हैं तो इसको इसाड़ ले जते हैं 820 693 is equal to x 820 में से 693 अब माइनस करते हैं तो आज आगा हमारा 127 is equal to x so therefore x is equal to कितना आ गया 127 मत्तब जो नंबर हमने एड़ किया होगा कितना था 127 so last time नहीं दिए है so therefore the new number added is equal to 127 इस तरह question number 3 हमारा complete हो गया question 4 हमारा है the monthly maximum temperature of a city is given degree Celsius in the following data by taking suitable classes prepare the group frequency distribution table देखे यहां पर किसी CD का क्या दिया हो temperature दिया किया हो जो मेजर करके और उससे क्या बनाना अपने को एक suitable suitable class देकर क्या बनाना है frequency distribution table बनाना है from the following table answer the following question और यहां पर table बनाने के बाद कुछ question पूछा है जिसके हमें क्या देना है answer देना है तो अचलिए जहां से देखते हैं पाइज हम table बनाते है table बनाने के लिए class कैसा लेना है तो यहां पर जो सबसे छोटा नंबर हम दूड़ते हैं सबसे छोटा नंबर हमारा है 18 28.1 है मता हमारा class कहां से लेना पड़ेगा 28-29 भी ले सकते हैं तो हम दो-दो का गैप लेते हैं 28-30 32 32 32 तो इस तरह लेंगे तो देखे हैं हमने आप इस आपके suitable के लिए class ले लिया है यहां पर फर्स टेबल हमाने हमने ड्रॉप किया temperature का सेकेंड टैली मांक से और थर्ड वाला जो हमारा frequency है पहले हमने temperature में 28 से लेके 30 लिखा है उसके बाद 30 से 32 32 से 34 34 से 36 36 to 38 विकाज यहां पर हाइस तंबर क्या होगा हमारा है यहां पर 37 पॉइंट सम्धिंग कुछ होगा तो इस हमने तर्टी एक लिया है अब यहां पर देखिये जो ट्वेंटी से लेके 30 मते हां पर थार्टी को नहीं काम करेंगे 20 से लेके 29.9 तक त्युक्त जान दीजे 28 से लेकर 29.9 तक ही इसमें होगा 30 इसमें नहीं होगा बलकि 30 नेक्स वाले में इंपिल्ष होगा तो धून दि Grund होगा 31 किसमें 32 एक्ट-टू कॉलम में इंप टूधो होगा तो चलिए इसके हब से हम क्या करते हैं हमाना फ्रिक्वेंसी लिख लेते हैं अगले होगा और शाटल कहले हैं हमारा नसल यहां न को अशना घ्र करने के बाद अगर59 वरन odc देख दो डेड़ा वी सोने की चांसे ज़ते हैं तो आप उसको पहले काउंट कर लिजेगा 30 है और यह जोड के हमारा कितना है 30 अब क्या करना है टेली मांग मना तो हम इन विदा है आप कैसे बनाना है एट है तो 12345678 12345678 12345678 12345678 12345 और यह वन टैली मांगी बन गया यह टेबल आपको समझ में आ गया हमें यहाँ पे 28 से लेके 29.9 तक ही लेना है तो यह 30 को हम नेक्स्ट वाले कॉलम में एड के इंक्लूड करेंगे आप ध्यान से मरा लीजिएगा अब यहाँ पर क्वेश्चन पढ़ते हम पहला क्वेश्चन दिया है फार हाउ मेनी डेज्ट मैक्सिमम टेंपरेचर वाज लेज देन 34 से कम 34 से कम मतब कहा तक आएगा आ टियुकि 24 डेज में टेंपरेचर कितना रहा 34 से कम था अगर 34 से ज्यादा बोलता तो हम यहां से कांट कर ले दे नेक्स्ट वाला फार हो मैनी डेस्ट अम्हां टेंपरेचर वास 34 से और मोर दान देखे 34 से ज्यादा मतलब यहां से लेकिए आगे तक पूरा लेने क्युकि 34 से ज्यादा है तो कितना 5 प्लस वन इन भी 6 तो क्या लिख देंगे 6 डेस इस तरह हमने टेबल ट्रॉट किया टेबल ट्रॉट के दोनों क्वेशन का एंसर दे दिया क्वेशन नवर 4 हमारा कम्टीट हो गया क्वेशन फाय हमारा है इप दो मीन आप फालूइंग डेटा इस 20 50.2 then find the value of P देखें आप 2 टेबल गया है फस्ट इवारा है और इयकशाई और सेकन टेबल है हमारा फाइट तो हमें क्या निक्साई और हमें इसका इसमें घू करके लिए हमने इसका इसमें ट्रोट ए सब्सक्या क्या तो 150 अब हमने इसमें चेहां तो तो 30 प्लस पी क्योंकि हम पी को तो एड़ नहीं कहा सकते हैं इस सब को एड़ किया और प्लस पी नहीं दिए यहां पर भी से महीं करेंगे इसको प्लस इसको प्लस इसको चारों को एड़ करेंगे प्लस बाद में कहा लिख देंगे 20 पी तो हमने सब को एड़ किया 610 प्लस 20 पी अ हमारा कितना है 610 प्लस 20 पी अपॉन यह कितना है 30 प्लस पी अब देखें इस पार्ट का यहां पर डिवाइड है इस साथ क्या हो जाएगा मुल्टिप्ला चलिए कर देते हैं 20.2 इंटू 30 प्लस पी इस इकॉल टू 610 प्लस 20 अब इसका इसमें इंटू कर देते हैं इसका हम इसमें इंटू कर देखें 0 है जहां से करिएगा जीरो से मटना प्लेज़ जीरो है जीरो फिर च्री से सब में कर दें तो टू प्लस इसका इसमें करेंगे तो 20.2 पी इस इकॉल 610 प्लस 20 अब क्या है पी वाला एक वेरियेवल एक साइट कॉंस्टेंट एक सब्सक्राइब तो क्या करना है वे 20.2 पी माइनस 20 पी इस 22.2 पी को हम इस साइट रखे 20 पी को इस साइट ले क्या है सिक्स 10 वहीं पर है एक सिक्समाइन 606 ऊससे लेगा तो माइनस जाएगा यह माइनस करते हैं तो कितना है जिरो पॉइंट टूपी इस इक्वाल है कितना हो जाएगा फूर फी की यह निकालनी है 0.2 का हम अटिपला है तो डिवाइड हो जाएगा तो पी इस इक्वाल 10 से मल्टिबार उपर 10 से मल्टिबार नीचे क्योंकि पॉइंट के बाद एक ही डिजिट है तो 10 से मल्टा उपर के जो 40 हो जाएगा और यहां 10 से करें कितना हो जाएगा 2 सब्सक्राइब करें कितना जाएगा 20 से यहां पर उन्हें पी की वैल्यू कितनी आ गई 20 इस तरह कुश्चन आपाई हमारा कम्टीट हो गया कोश्चन आपाई हमारा है देरा 60 to 68 इस्टुडेंट आफ नाइंध इस्टेंडर फॉमॉडल हाई स्कूल नंदपूर देहाव इसक एक्जाम में टोटल आउट आफ एक्टी मार्स में से टोटल 68 इस्टुडेंट है इसके मार्स दिए गए हैं तो यहां पर कुछ इस तरह दिए गए हैं यहां पर क्लास हमें दिया है 30-40-40-50 प्रिपेर दे लेस देन टाइप क्यूमुलूटी फ्रिक्वेंसी टेबल यूज फ्रिक्वेंसी लेज देन टाइप के बाद ही कोई इंसर हम दे सकते हैं तो चलिए हमने आप देखिए पहला हमने आप टेबल बनाया है क्लास माक जिसमें हमने क्लास दिया है 30-40-50-50-60-60-70-70-80-80-20-90 अब उसके बाद फर टेवर एक टेवर तो आपको बनाना तो बना सक है इसमें लिए नहीं इसमें तरह नेगें कांट करेंगे तो इस तरहने कांट कर गए उपर से ऐड आब लेगें कि där आया है बता हमारे सही है क्योंकि टोटल 68 इस्टुडेंट री थे अब हमें क्या बनाना है क्यूमुलिटीव रिक्वेंसी लेस्टें टैप्टेवल दीके बहुत हीज़ी है ऊपर से बनाना है तो क्या करते हैं पहले हम 14 आइज इस फूर्टीन रहेगा 14 प्लस 20 एड कर दें कि 66 और 66 प्लस टू एड कर देंगे 68 दिखेंगे भी 68 है वह सही मतलब जो लेस्टाइम हमने लेस्टाइन क्यूमुलिटीव फ्रिक्वेंसी बनाया है वह बहुत सही है हमारा अब उसके वाद कुछ कोश्चन दिए जिसके एंसरा में देना है जब पहला कोश्चन हमारा है हाउ इसकोरर माँक्स लेस एकनलेंगे यही तक लेंगे यहां पे ड्रयटी यह डैने धीलें ट्रया यह डैने एंट है यहां पर टोड़ कितने हैं 66 से तो लिख दए हम 66 इस्टूदेंट गों ऐसे हैं जिरों ने 80 से कम माक्स क्या हैं next question हमारा है how many students have score marks less than 40 less than 40 means यहां वारा कितने होगे 14 students 14 students next question हमारा है how many students have score marks less than 60 less than 60 मतब कहां यहीं तक आएगा सब्सक्राइब करें तो कितना आएगा 45 45 students score marks less than 60 से count score करने वाले कितने student total 45 student इस तरह इस तरह हमने यहां पर इस तरह question number 6 हमारा complete हो गया question number 7 है जो question data in example 6 and taking classes 30 40 40 50 prepare equal or more than type cumulative frequency table and answer the following question based on it मतब देखिए कि जो question number 6 हमारा उसी question की हब से हमें क्या बनाना है यहां पर more than type or equal type more than or equal type cumulative frequency table बनाना है उसके बाद जो question दिये हुँ उसके answer देना है तो देखिए हमने आपर table लिया है फर्स्टेबल हमारा एजडिस दिया है सेकेंड आपर हमारा भी question number 6 हमें कॉपी किया है और यहां पर हमें क्या बनाना है क्यूम्लिट्व फ्रिक्वेंसी टेबल more than or equal type देखिए बहुत इसी होता है more than equal लोटा हमें हाँ नीचे से शाट जैसे आपर कहाँ दिया है फॉर्स्ट हमारा गार्ट टू है तो हमारा लिखेंगे अभी टू प्लस नाइन इसको एड कितना हो जागा हमारा 11 11 प्लस ट्वेल इसको एड करते हैं तो हमारा 23 23 23 plus 11 34 34 plus 20 it will be 54 54 plus 14 68 यह हमारा क्या हो गया more than or equal type cumulative frequency table हो गया अब यहां पर दो क्वेशन दिया है पहला क्वेशन हमारा है हाओ मेनी स्टुडेंट्स है विसकोर मार्क्स तो 70 और मोर दें 70 मतब 70 और 70 से ज्यादा मार्क्स पाने मेले कितने स्टुडेंट्स है नाइट प्लस टू मतब टोटल कितने 11 तो लिख दें हम 11 इस्टुडेंट्स 11 ऐसे हैं जिन्होंने more than 70 more than 70 से लेके 90 तर 70 से 90 तक मार्क्स पाने वाले नाइट प्लस टू टोटल कितने स्टुडेंट्स है नेक्स्ट क्वेशन हमारा है और में इस्टुडेंट्स है स्टुडेंट्स 30 और more than 30 30 से सारे की सारे इंप्लूड जाएंगे मतब टोटल कितना आ जागा 68 आ जाएगा तो यहां पर हम लिख देंगे 68 इस्टुडेंट्स जिन्हों ने मोर देन 30 30 से 30 मोर देन 30 माक्स से इस कोर किया इस तरह कोश्चन नमर 7 हमारा कमट्वीट हो गया कोश्चन नमर 8 हमारा है there are 10 observation arrange in ascending order as given below मतलब जो डेटा दिया हुआ ascending order में है बहुत अच्छा the median of these observation is 53 जो observation दिया है उसका median दिया गया 53 find the value of x and also find the mean and the mode of the data मतलब यहां पर जो mean जो observation दिया उसका median दिया गया उसके help से हमें x की value आने के बाद हमें वहां पर उसका mean और mode भी क्या करना है find करना है तो चलिए बहुत इजी कोशन है देखे यहाँ हमें ascending order लिग दिया जो डेटा का दिया हुआ था कितने टोटल नंबर हैं की काउंट कर लेते हैं 12345 यह टोटल वनी है 6789 10 मतलब यह हमारा कितना हो जाएगा 10 10 कौन सी नंबर है इवेन नंबर है लिग देंगे आपे जहें तो टोटल 12345 यह क्या ओर नंबर है तो हमारा मेंडियन क्या हो जाए का बीच वाला लेकिसा तो हम क्या करेंगे जो सेकेंड और जो थर्थ क्लाumba निकाल देंगे एक़ मिल्यू देंगे तो यहां पर देखिए टोखास कुतने हैं इंद उल्हें झाल देंगे हम फ्रॉब्ठ और 6 वाले का यूंदाओ निकाल देंगे मिली का सुद्धेник हमारा क्या राएहां साह एंट 6 तर्म हमारा कॉन साहेगा 6 तर्म इस इक्वल तो यज़ प्लस 2 अब मीडियन का फार्मर के मेलियन इस इक्वल तो 5 संप फिप्ट तो प्लस 6 तो डिवाई बाई 2 इसका मतलब यज़ प्लस यज़ प्लस 2 डिवाई बाई 2 और वीडियेट कितना दिया हुआ था महां हमाल 53 इस इकल टू 1 एक्स वाने चेट विल भी टू एक्स प्लस टू दिवाइड वाइड यह तो फान के नहीं तो है पढ़े इसको अटाना परेट को एवाइड यहां आगा तो क्या हो जाएगा तो अटिप्ला तो एकल टू टू एक् 2 हमें 2x की 2x को यहां से अटाना पड़ेगा 2x के हाव यह प्लस इधर है तो माइनस 106 माइनस 2 is equal to 2x so therefore यहां कितना हो जाएगा 104 is equal to 2x x is equal to 104 4 divided by 2 so x की value कितनी आ जाएगी हमारे 52 अगर x की value 52 आई तो जो x plus 2 है so therefore x plus 2 will be 52 plus 2 it will be 54 अब जो अब्जेर्वेशन जो डेटा दिया है उसमें क्या करते हैं करेक्शन कर देते हैं यहां फें 52 लिख देंगे यहां फें 54 लिख देंगे तो देर्फोर डेटा गिवन डेटा बिकेम क्या बन जाएगा हमारा 45 47 50 52 52 54 60 62 63 और 74 यह हमारा रेटा नया बन गया अब मैं इस डेता क्या फाल करना है मिन में कहां में फारौबला पता ही यह मेरी सीकोल टो होता है संओ ऐसर्वजर्वेशन अपॉन टोटल नंबर आप चलिए मिन निकाल जेते हैं में आपे में इस इकल तू सम आफ और अब्सेरवेशन अपन टोटल नंबर आफ अब्सेरवेशन चलिए सम आफ और अब्सेरवेशन मतब 45 प्लस 47 प्लस 50 प्लस 52 प्लस 54 प्लस 60 प्लस 62 प्लस 63 प्लस 74 4123456789 10 अब क्या करते हैं अब क्या करते हैं इसको एड करते हैं तो हमारा आएगा 559 प्लस 10 से डिवाइड करना बहुत आसान होता है कितना 0 है 10 पीछे से वन वाइव वन डिजिवाइड लगा जेंगे सो देरफोर में इस इकल तो 55.9 यह मने मीन भी फाइं कर लिया अब हमें क्या फाइं करना है आपे मोड फाइं करना है मोड में क्या होता देखे जो मैक्जिमम टाइप जो बहुत जादे बार आया है वह देखेंगे यहां पे म माइक्जिमम टाइं सो देरफोर मॉड इस इकल डो कितना हो जेगा 52 देखें यहां में मोड फाइं के लिया विदियो कईसी लिए ज्यादा ज्यादा से करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्यू